जबर तो अगर आपको वह student जो on-demand exam में registration करा चुके हैं यह फिर on-demand exam में admission लेने वाले हैं तो उन सब student के मन में जो confusion hootा है कि जो तो एन आई ओस बोर्ड ओन डिमांड एक्जाम करा रहा है तो सर उसका स्लेवर्स क्या है जी हां इस लेवर्स बिल्बूल अच्छे आपको बता होना चाहिए तो आप उसके एकॉर्डिंगी प्रिप्रेशन कर सकते हैं कि समय यांपर बहुत कम होता है एक या दो महिने में ही कैसे आपको यह पता होना चाहिए कि हमारा कुश्ण पेपर के डिजाइन क्या होगा किस तरीके से कोष्ण पिपर आएंगे क्या लोग उपकॉस्टेयु जहोंगे उस सब के बारे में पर हम लोग बताने हुआ है साथ-साथ में एक होते हैं ट्यूटर मार्क से साइनमेंट तो तीमें तो प्टीमें अमारे ओन्द एक्जाम से क्या रिलेटेड हैं कितना रोल प्लेए करते हैं यह नहीं करते हैं उससब बताएंगे आपका प्रेक्टिकल एक्जाम को लेकर तो बहुत चारा गंफिजन है बहुत सारा इस्टुडेंट को ची मैं अल्रेडी अपने दू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग जो लोग में को नहीं जाते हैं उनको में अपने बारे में थोड़ा सा इंट्रोडेक्शन दे दू मेरा नहां में तीपक सिंग घुसाइन और मैं हूं प्टीटी पोस्ट डिलेट टीचर साथ साथ में हम एं आप सारे एसे ल लेकिन यूट्यूबर नहीं है यहां पर आपको एक कम्प्रीट पैकेंग दिल रहा है मैं यहां पर टीचर भी हूं और साथ साथ पर आपका यूट्यूबर भी हूं आप यहां पर मैं जाहूंगा आपको कि अगर आप हमारे चैनल से जो भी इस्ट्रेक्शन दे रहें कि और देको तो चलिए एकट करके स्टेंट करते हैं सबसे पहले हम लोग यहाँ पाद कर रहेते हैं कि आप यहाँ पर किया है कि या अप देखोगे तो याट ओड की वबसाइट पर जो बीस लेटर जो हुआ है वो सिर्फ पबलिक एक्जामकारी है पर प्रफॉल्क एक्जामकारी है लेकिन हमारा जो थो टूडेंस है और जो स्टुडेंक्स को आमने ग्जाम देने पेले पिछ रिलीज होगी रिलीज हूआ है वो सिर्फ पब्लिक एक्जाम काही है वहां पर पब्लिक एक्जाम के पारे वे पेरी पहले ही पताया हुआ है कि वहां पर कोई मौल से चेप्तरस आने हैं कोई निलिया है लेकिन हमारा रूट्धिक इस्पेसिक स् लेड़ा वा Vive apresentym पुरे साथ बर वो लोग लेते हैं और अपना एक्साम देते हैं और निमांड में वो लोग आते हैं जो पिसले किसी बॉर्ड में फेल हुए है यानि कि आरेडी उन्होंने को पड़ा हुआ होता है सिर्फ उनको यहां पर समझना होता है कि किस तरीके से हमको क्षों को से सब्सक्राइब कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं आगे अगर हम देखें तो बात करते हैं को इस तरीके से डिजाइन होगा तो अगर हम कोशन पेपर की बात करें तो यहां पर भी आपको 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 पेपर डिजाइन हमारे पास कुछ ऐसे कोशन हमारे पास हैं जो आपका स्टूडेंट से पूछ के क्लेक्ट करें कि किस सब्जेक्ट में कोन से कोशन आये थे तो उनको लेकर हमने कुछ इंपोर्टेंट कोशन भी डांसर बनाये वें आपके लिए अगर आप चाहो तो हमारे साथ वर्टसप नंबर से जोड़के ओंडिमांड एक्जाम के लिए तैयारी करने के लिए इन कोशन प्रिपर को ले सकते हो बहुत सारे को अदे सब्सक्राइब अधर होता है तुटर मांक्स है आजमेंट के होते हैं अगरने की बात कर रहे हैं तो इन्तरनल अजीम मेंट भी किस सब्सक्राइब अर्में होते हैं यह थे फुब्रिकником वाले डिए भी होता लेकिन गुपलिक एक्जाम के बारे बारे में देते हैं, क्योंकि याँ पर क्या है,ели जम्ब लोग पढ़ने जाते हैं, तो वापर पर कुछ चेप्टर्टर्स होते हैं, जो पुपलिक एक्जाम के बैसिस पर लेकिन बहुत सारे लोगों से पोश्टे से कोई कोश्चन नहीं पुछे गई है और कोई-कोई-कट सब्चेक्ट नहीं तो वह बात अलग है लेकिन उसमें भी आप एककाम कर सकते हैं आप अप अब पुब्लीक एक्साम था जो पहले आप उनकी तैयारी कर लिए अगर आपको है तो हमारे वाट से जुड़ियेगा हम आपको सारा डिटेलों पर उसके बाद अगर मैं आगे बढ़ा हूं तो यहां बात करते हैं प्रैक्टिकल दियास पहले बात तो पहुत सरी स्कूड़िये नी बूछ रहें कि सर मैं तो अर्डेटी प्रैक्टिकल पास हूं तो मैं क्या प्रैक्टिकल दूँगा तो देखें आपको अगर आपको पता है कि आपने यहां पर मार लिजे कोई इंग्लिश और आपने जो है फिडिक्स यह दोनों स मैं गुआ जाएं वहां देने जा रहे हों कैमेश्ट्री आप इंग्लिश्ण और्स का हस Quality आपके में हैश और में कोई आप आप बोलोगेनां मैंने तो पहले प्रैक्टिकल दिया था तो उससे कोई भी मतलब नहीं है यहाँ पर अन्य बोर्ड में और दियों अग्जाम होना है तो इस प्रैक्टिकल में कव होना है जैसे मान वे आप जो है सिग्स्थ जून को आप नोاخी जून को एक्जाम देने का है ठीट का ठीगल झाओ न को बहुत的 Дिन वहां पार जब आक एक्जाम से रहे हों को ब्रहलें तो वहां पर एक की आपका इस सब्धेक्श का प्रैक्टिकल कभ है कि और जनरली आप सभी स्टूडेंट को बथा दू कि जो ओन डिमांड एक्जाम होते हैं आप अगर इंडिया में कहीं पर भी दे रहे हो तो वह सिर्फ आपका टूस्टे वेंडेश दे और थर्ज्टे तीन दीन ही होते हैं और जो फ्राइडे और सेटेडे होता है उन दो दिन जो ह और यानि कि पभली एक्जाम में फिर नहीं होते हैं लेकिन अंडिमांड में पहले इक्जाम में आपको देने जाना होता है जब आप पर इंड्स बसक्राइडे हो जाएगा घुअए। तो वहां पर कर तीन निर वहां Verkehr अग तूस्टे वेनेज़ दे थर्जडे एंड इवन फ्राइडे उसो चार दिन यहां पर एक्जाम की टैमिंग के अगर हम बात करें तो यह मुस्टली दिन में होता है दो बज़े से लेकर पांच बज़े के बीट में इसका टाइमिंग होता है और जिसमें सारे लोग जो है आपको एक पर्टिकलर फाइल भी बना के लेकर जानी होगी तो आप पर अच्छे मार्च लेने के वहाँ पर पूरे-पूरे हगदार होते हो रिटन और वाईवार जनरल दो कोस्टन दे दिया जाते हैं या कुछ पूछ ले जाता है सब्जेक्स से रिलेटिट इतरह कोई इंपोर्टेंट से आप देता नहीं है सट्डी सेंटर में एक्जाम सेंटर में यह देखा जाता है कि आपके प्रेक्टिकल फाइल बना दिये तो जिने स्टुडेंट फाइल बनाना हो तो हमारे पर दोनों औप्छन हैं आप चाहें तो ह साथ साथ में आपका अगर ऐसे है कि बिल्कुल आपके पास समय नहीं है तो भी हमारे बटसप नंबर से संपर करिए हम आपको बताएंगे कैसे सौल प्रैक्टिकल फाइल आपको मिल सकती है जिसमें आपको कुछ भी करने की जुरूत नहीं होगी सिर्फ समिट गराना होगा व तो हमारा यह जो चैनल है वी सी आई सी गुरू जी पहले तो मैं सबसे पहले आप सभी को धन्यवाद देता हूं तो कि इतने कम समय में इतने सारे सब्सक्राइबर हमारे साथ जुड़ गए हैं और यह सब्सक्राइबर अभी जो है 50,000 हमारे होने वाले हैं उसके लिए मैं आपको भी बसाई देता हूं और कहीं न कहीं पर मेरी इसमें पूरे 2-3 साल की मेहनत है जो कि आपको 1000 जादा वीडियो समने अपने चैनल में डाले हुए अपने स्टूडेंट के लिए और यह हमारे स्टूडेंट है नंबर है वाटसप पर इस नंबर या इस नंबर पे इन टीम आपको पूरा है और इसी दरीके के वीडियो में लेकर आता रहूंगा तब तक बाई बाई धन्यवाद जैहिंग जैवारत